हेलो फ्रेंड्स, मैं गीता। चलिए मैं आप लोगों को आज भुट्टे की खेती दिखा रही हूँ, जो मैं एक महीने पहले लगाई थी आलू का खेत में, जो मैं आलू लगाई थी रेड पोटैटो, उसी खेत में मैं भुट्टा लगाई थी। तो मैं कोई खाद नहीं डाली हूँ, ये बेबी कॉर्न के बीज है जो हम लोग ला के बनाते हैं घर में, वही बेबी कॉर्न है। इसमें कोई दवाई नहीं लगाई है, नॉर्मल बेबी कॉर्न के बीज है। तो इसी को यहाँ पे ग्रो करूँगी। ऐसे बीज मिलते भी है ख़रीद के ऑनलाइन, जिसमें थोड़ी कलर की हुई रहती है, वो फंगिसाइड रहती है और वो अच्छे से ग्रो होती है। तो मैं वो बीज नहीं लाई हूँ, मेरे अगले साल के जो बीज थे वही मैं बीज को लगा रही हूँ इस ज़मीन में, जिस ज़मीन में आलू लगाई गई थी। इसमें कोई खाद नहीं है, जो आलू लगाई गई थी उसके बाद मैं सीधे इसमें लगा रही हूँ। और आप लोग देखिए कितने बड़े हुए हैं एक महीने में ये बेबी कॉर्न, और बड़े भुट्टे भी लगाए गए हैं जो बड़े-बड़े होते हैं। ये तो बेबी कॉर्न लगाई हूँ मैं ये थोड़ी सी, और आगे चल के और ज़मीन में वहाँ भी थोड़ी सी लगाई हूँ। तो ये एक महीने में इतने बड़े हुए हैं बेबी कॉर्न के जो प्लांट है। और जो बड़े भुट्टे का प्लांट है वो थोड़े और बड़े हुए हैं, क्योंकि उसमें बड़े भुट्टे आते हैं, फलते हैं, तो उसके प्लांट भी जल्दी बढ़ते हैं। और ये जो बेबी कॉर्न है छोटी-छोटी रहती है ये, इसके प्लांट थोड़े धीरे से बढ़ते हैं, स्लो ग्रो होते हैं, और बड़े भुट्टे का प्लांट जल्दी बढ़ जाते हैं। एक ही मिट्टी में लगाई गई है सेम डेट में, तो बड़े भुट्टे का जो प्लांट है वो बहुत जल्दी जल्दी बढ़ रहे हैं। तो जो बड़े भुट्टे का प्लांट है वो बहुत ही लंबा हो जाती है, और छोटे जो बेबी कॉर्न का प्लांट है थोड़ी सी छोटी होती है। तो आप देखिए ऐसे होते हैं भुट्टे के प्लांट, पत्ते थोड़े हल्के से खुरदरे जैसे होती है। और भुट्टे में तीन महीने में भुट्टा हो जाती है, जो मक्का हम लोग खाते हैं भून के, कच्चे या सुखा के जो भी हो, तो वो तीन महीने में तैयार हो जाती है। ऐसे तो ये बरसात में लगाई जाती है, मई या जून में, तब ये बरसात में अच्छे से ग्रो होती है पानी से। हम लोग पहले ही लगा दिए हैं जनवरी महीना में, तो ये बहुत अच्छे से ग्रो हुआ है। देखिए एक महीना होने वाला है इसका, और ये काफ़ी लंबा लंबा हुआ है जो बड़ा भुट्टा का प्लांट है। और छोटी जो बेबी कॉर्न है वो थोड़ी धीरे से बढ़ रही है, स्लो ग्रो हो रहा है उसमें। जो लंबा भुट्टा का प्लांट है वो ज़मीन में लगाने से बहुत ही मजबूती से खड़ी हो जाती है। मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को, देखिए ऊपर का मिट्टी सूखा हुआ है और नीचे थोड़ी थोड़ी नमी है, उसी से ये बढ़ रही है। हम लोग रोज़ पानी नहीं देते हैं इसमें, दो दिन तीन दिन बाद बाद पानी डालते हैं, फिर भी ये अच्छे से ग्रो होते हैं क्योंकि ये ज़मीन में लगाई गई है। और आप पॉट में भी ग्रो कर सकते हैं भुट्टे को। पॉट में लगाने के लिए आप लोगों को थोड़े बड़े पॉट का चुनाव करना होगा, करीब बारह से पंद्रह इंच या बीस इंच का पॉट लेने से अच्छी होती है। उसमें आप तीन से चार प्लांट एक पॉट में ग्रो कर सकते हैं। और वर्मी कंपोस्ट, थोड़ी सी नीम खली, गार्डन सॉइल और कावडंग का खाद मिला के आप इसको भुट्टे का प्लांट को लगा सकते हैं टेरेस गार्डन पे। तो आराम से ये आपको फल देगी अगर आप पॉट में लगाए तो टेरेस गार्डन पे। मैं तो ज़मीन में लगाई हूँ।
और आप पॉट में भी लगा सकते हैं। मैं जो बताई खाद, वैसे ही खाद और मिट्टी मिला के बड़ी सी पॉट का चुनाव करें, बारह से पंद्रह इंच हो तो बीस इंच, और उसमें आप दो से तीन प्लांट ग्रो कर सकते हैं और उसमें भी आराम से आप फल ले सकते हैं भुट्टे की। तो भुट्टे के प्लांट है, बहुत ही लंबी हो जाती है और ऊपर से एक मेल फ्लावर निकलती है और साइड साइड से जो पत्ते हैं उसमें से भुट्टे आती है। तो यहाँ पे देखिए थोड़े बीन्स का भी हम लोग हार्वेस्ट कर रहे हैं। बहुत सारे बीन्स का प्लांट है। बीन्स का खेत में ही हम लोग भुट्टा लगाए हैं। तो यहाँ पे चार के जी जैसे बीन्स निकले हैं। अभी भी बहुत सारे बीन्स है तो बीन्स को प्लांट को हटाना है, इसीलिए हम लोग बीन्स को हार्वेस्ट कर रहे हैं क्योंकि भुट्टा बड़ा बड़ा हो रहा है प्लांट तो ये दब जाएगी, इसीलिए बीन्स को तोड़ रहे हैं। यही ज़मीन में बीन्स, आलू और लहसुन वगैरह लगाए हुए है, बड़ी सी ज़मीन है। तो आप लोग आराम से टेरेस गार्डन पे भुट्टे का खेती कर सकते हैं और आप खुद ऑर्गेनिक भुट्टा खा सकते हैं। जब ये प्लांट बड़ी होगी, इसमें भुट्टा आएगी तो मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो आप लोग मेरे वीडियो देखते रहिए और ऐसे ही गार्डनिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। Bye friend.